ओम शांति। 13 मई 2021 की साकार मुरली से Homework. आज बाबा ने कहा, तुम सच्ची सच्ची नन्स हो, तुम्हें बाप से वर्षा मिलता है। तो आज हम इस बात पर अटेंशन देंगे, none nuns but one, none but one का मतलब है एक बाप को याद करना है। तो एक बाप को याद करने के लिए आज हम बार-बार जो बाबा ने स्वमान दिया, तुम्हें ईश्वर की गोद मिली है, तुम स्वीट चिल्ड्रन हो, ये स्वमान को याद रखेंगे और बाबा से होने वाली प्राप्तियों को याद करेंगे। जहाँ प्राप्ति है वहाँ याद नेचुरल है। तो बाबा को याद करने की दूसरी विधि आज रहेगी। जैसे आंख में बिंदु निकल जाए तो अंधेरा हो जाता है, ऐसे आज मेरी मन बुद्धि से वो बिंदु निकल गया तो मेरा संसार में भी अंधेरा हो जाएगा। तो मैं भी बिंदु और बाबा भी बिंदु, बिंदु बनकर उस बिंदु की याद में रहेंगे और याद से होने वाली प्राप्तियों को बार-बार इमर्ज करेंगे। Aaj ki Murli में बाबा ने कहा, याद से तुम पुण्यात्मा बनते हो, पाप भस्म होते हैं, याद से ही हीरे जैसा बनते हैं, याद से ही देवता बनते हैं, याद से ही हेल्थ और वेल्थ मिलती है। तो Aaj ki Murli में इस बात पर भी अटेंशन दिलवाया कि योग से एवर हेल्दी बनते हैं और ज्ञान से वेल्दी बनते हैं। तो इस बात को आज हम धारणा में लेंगे, योग से हेल्दी कैसे बनते हैं। जैसे ही आत्मा सातों गुणों का स्वरूप बन जाती है तो सतोगुणी आत्मा शरीर भी फिर उसका सतोगुणी हो जाता है। मीन्स जो सात गुण है वो हमारे एक-एक ऑर्गन को हील करते हैं, तो हम हेल्दी भी साथ-साथ होते जाते हैं। और सतोगुणी आत्मा जो होती है, हम देवताओं का एग्जाम्पल देख, देखते हैं, कोई भी देवता आपको बीमार या रोगी नहीं, ऐसी कोई यादगार नहीं है। तो ये आत्मा सतोगुणी होते ही हेल्दी हो जाती है। वेल्दी का अर्थात है जैसे ही हम ज्ञान की गहराई में जाते हैं तो हमारे कर्म श्रेष्ठ हो जाते हैं। जितने हमारे कर्म श्रेष्ठ, संस्कार ऊंच होंगे, उतना ही भविष्य का स्टेटस भी हमारा ऊंचा होगा। तो दूसरे आज हम धारणा करेंगे, पढ़ाई से ही राजाई में आते हैं। तो पढ़ाई से राजाई में कैसे आते हैं, इस बात पर अटेंशन देंगे, क्योंकि भविष्य राजा बनने के लिए शक्तिशाली के साथ-साथ बुद्धिशाली भी चाहिए। तो योग से हम शक्तिशाली बनते हैं और ज्ञान से हम बुद्धिवान बनते हैं। तो ये राजा की क्वालिटी है और कंट्रोलिंग और रूलिंग पावर भी योग से होती है और ज्ञान से हमारी जो है ज्ञान से हम राजा बनते हैं, मीन्स हम ज्ञान की गहराई से शक्तिशाली और बुद्धिवान दोनों राजा की क्वालिटी है। तीसरी आज की धारणा है, जो कुछ भी हमारे पास है हम ईश्वरीय कार्य में सफल करेंगे, क्योंकि ये अंतिम जन्म अमूल्य जन्म है। तो हमारे पास तन मन धन समय एनर्जी जो है, आज हम चेक करेंगे कितना हम ईश्वरीय कार्य में लगाते हैं और कितना हम वेस्ट करते हैं। तो रात को बाबा को इसके ऊपर हम चाट देंगे। इन बातों पर आज हम सारा दिन अटेंशन देंगे। ओम शांति।